क्लास में हम स्यूडोमॉर्फिज्म के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। स्यूडोमॉर्फिज्म का मतलब यही है दोस्तों, one mineral is replaced by another mineral. क्या है दोस्तों? One mineral is replace by another mineral. यही है दोस्तों हमारा क्या स्यूडोमॉर्फिज्म। देखते हैं दोस्तों, इसका एक्चुअल डेफिनेशन आपको यहाँ पे समझाता हूँ। Replacement of one mineral by another, okay, low temperature phenomenon होता है यूजुअली, वेदरिंग एनवायरनमेंट भी हो सकता है। प्रिजर्व द एक्सटर्नल फॉर्म, दोस्तों जो भी पहला मिनरल होता है दोस्तों उसका जो एक्सटर्नल फॉर्म होता है दोस्तों वो प्रिजर्व रहता है, जो भी मतलब कि पेरेंट मिनरल होता है। सपोज ये एक, एक पेरेंट मिनरल है दोस्तों, यहाँ पे दूसरे मिनरल ये है बी मिनरल, यहाँ पे बी मिनरल इसके एक्सटर्नल फॉर्म को कुछ नहीं करेगा दोस्तों, वो इंटरनल फॉर्म को दोस्तों बिगाड़ देगा। ओके, बाहर से तो आपको वो दिखेगा, ओके, लेकिन अंदर से दोस्तों दूसरा कंपोजिशन आपको देखने को मिलेगा। इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं कि स्यूडोमॉर्फिज्म। अब देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों एक क्वार्ट्ज है, ये एक बेस्ट एग्जांपल है, लेकिन इस क्वार्ट्ज को दोस्तों एक्सटर्नली ये तो इतना डिस्टर्ब नहीं किया है, लेकिन कुछ मिनरल जो कि होते हैं दोस्तों फ्लोराइड, दोस्तों क्यूबिक फ्लोराइड दोस्तों जो कि आइसोमेट्रिक सिस्टम में क्रिस्टलाइज करता है वो दोस्तों मतलब कि इसको क्या कर रहा है कि रिप्लेस कर रहा है। ओके, तो मिनरल पहले क्या था दोस्तों, एक पूरा टोटली हेक्सागोनल क्वार्ट्ज था, ये वाला मिनरल आप जो देख रहे हैं हेक्सागोनल क्वार्ट्ज था, लेकिन इसके बाद में दोस्तों क्या हुआ कि जो आइसोमेट्रिक, अ, फ्लोराइड होते हैं दोस्तों इसके अंदर इंसर्ट कर गया। ओके, ये वाला आइसोमेट्रिक फ्लोराइड है, तो इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, स्यूडोमॉर्फिज्म। ओके, बाहर से कुछ और, और अंदर से और कुछ मिनरल दिखेगा दोस्तों। बाहर से ये क्या दिख रहा है दोस्तों, एक हेक्सागोनल क्वार्ट्ज जैसा ही दिखेगा, लेकिन अंदर से दोस्तों ये क्या दिखेगा दोस्तों, फ्लोराइट ही दिखेगा। तो ये जो फेनोमेनन आपको देखने को मिल रहा है इसको हम क्या बोलेंगे दोस्तों, pseudomorphism, because one mineral is replace by another, one mineral is replace by another, this phenomenon is known as pseudomorphism. दोस्तों एक बेस्ट एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लेना चाहूंगा दोस्तों, गोएथाइट। ओके, गोएथाइट वेदरिंग के वजह से दोस्तों क्या होता है कि पायराइट के अंदर स्यूडोमॉर्फ कर जाता है। Okay, if a crystal of a mineral is altered, if a crystal of a mineral is altered so that the internal structure और chemical composition is change but the external form is preserved, then this phenomenon is known as what, pseudomorph. Okay, pseudomorphism. तो दोस्तों यहाँ पे आपको गोएथाइट का एक बेस्ट एग्जांपल आप देख सकते हैं जो कि स्यूडोमॉर्फ करता है दोस्तों पायराइट के साथ। दोस्तों यहाँ पे जो स्यूडोमॉर्फिज्म में जनरली तीन प्रोसेस से स्यूडोमॉर्फिज्म होता है दोस्तों। तीन प्रोसेस क्या है दोस्तों, इनक्रस्टेशन और दोस्तों इन्फिल्ट्रेशन, और तीन नंबर प्रोसेस है दोस्तों रिप्लेसमेंट, और इसको हम सब्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं दोस्तों। आपको भी पता है एक मिनरल अगर रिप्लेस बाय अनदर, और देखिए दोस्तों पहले एक मिनरल पे दोस्तों एक सी था, उसके बाद दोस्तों एक वाई वाला कंपोनेंट आया और एक्स को दोस्तों बाहर निकाल दिया। तो ये जो फेनोमेनन होता है क्या है, उसके बाद उस मिनरल पे क्या रहेंगे, इस मिनरल पे क्या रहेंगे, ये तो एक्स का था, बाहर से एक्स दिखेगा लेकिन अंदर तो वाई ही रहेगा ना। तो इस प्रोसेस को हम रिप्लेसमेंट और सब्सटीट्यूशन बोलते हैं दोस्तों। कभी-कभी क्या होता है कि एक दोस्तों कैविटी में इन्फिल्ट्रेशन हो जाता है। देखिए दोस्तों क्या होता है, एक दोस्तों मिनरल के कैविटी में क्या होगा, पहले बहुत सारे मिनरल यहाँ पे थोड़ा बहुत कैविटी होता है, कैविटी बाहर से तो मिनरल दिखता है लेकिन वही सेम मिनरल दिखता है, लेकिन एक माग्मा, माग्मा क्या होता है इसके अंदर इन्फिल्ट्रेट करता है थोड़ा बहुत कैविटी के कारण। तो माग्मा जब इन्फिल्ट्रेट करता है दोस्तों यहाँ पे इंटरनली दोस्तों वो माग्माटिक मिनरल ही डेवलप होते हैं। जो पहले था दोस्तों वो क्या होगा, वो या तो रिएक्शन की वजह से रिमूव भी हो सकता है या तो रिप्लेस भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा कि एक कैविटी में दोस्तों इन्फिल्ट्रेशन के कारण यहाँ पे आपको psuedomorphism देखने को मिलेगा। Infiltration, replacement, one mineral is replace by another. Okay, तो दोस्तों इंक्रस्टेशन मींस क्या होता है कि it is a process of deposition a coating of a mineral to the another. A deposition of what, coating of a, मतलब कि ये क्रिस्टल होगा दोस्तों, दूसरा क्रिस्टल का दोस्तों इसके ऊपर कोटिंग आ जाएगा। Okay, depositing a coating of one mineral to the another. दोस्तों यही है हमारा इंक्रस्टेशन। तो ये तीन प्रोसेस होते हैं जनरली। कहां पे दोस्तों, psuedomorphism में। psuedomorphism का मतलब क्या है, one mineral is replace by other mineral. तो दोस्तों तीन प्रोसेस, रिप्लेसमेंट और सब्सटीट्यूशन और इन्फिल्ट्रेशन, ये दोस्तों तीनों ही प्रोसेस इन्फिल्ट्रेशन जनरली सॉल्यूशन के वजह से ज्यादातर आपको देखने को मिलता है और कभी-कभी दोस्तों इग्नियस प्रोसेस के वजह से भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये most important process of pseudomorphism. Okay दोस्तों, यही था pseudomorphism। Thank you.